देखो एक सेक्शन सैलरी के अंदर आपका, इसके अंदर मेन सेक्शन अब आपके जितने भी हैं सारे वो करेंगे हम एग्जेम्पशन बेस। एग्जेम्पशन बेस क्या होता है आपका कि जितना भी आपको ऑनर के थ्रू दिया जाता है आपको सारा आपके सैलरी में नहीं जुड़ता, उसमें से पहले कुछ पार्ट हम क्या करते हैं माइनस कर देते हैं, फिर रिमेनिंग को सैलरी में जोड़ देते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एग्जेम्पशन लोअर ऑफ। अभी हम प्रैक्टिकल देखेंगे। टॉपिक जो है मेरा वो है house rent allowances, section 13 subsection 13 A. House rent allowances क्या होता है, जैसे कि मान लो राम एक एम्प्लॉई है, राम जो है वो एक एम्प्लॉई है और वो कंपनी में काम करता है, सपोज एक्स वाई जेड लिमिटेड में, एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी में वो काम करता है। तो जब राम जॉब करता है यहाँ पे, तो राम को क्या मिलेगा, सैलरी, और सैलरी में बहुत सारी चीजों को जोड़ कर दिया जाएगा। तो राम को जब सैलरी मिलेगा तो इस राम को इस सैलरी के ऊपर टैक्स देना है, लेकिन किस किस आइटम को जोड़ के दिया हुआ है, किस किस आइटम पे टैक्स देना है नहीं देना वो देखेंगे। अब राम को इसमें से एक सैलरी के अंदर पार्ट जो जुड़ा हुआ होगा ना, उसको हम बोलते हैं house rent allowances यानी एचआरए। जैसे कि फर्स्ट क्लास में बताया था बेसिक होता है, डीए होता है, उसके बाद एचआरए होता है आपका, फिर आपका परक्विजिट्स भी मैंने बताया था। तो ये एक पार्ट जो जुड़ा हुआ होगा वो एचआरए होगा, उसका ट्रीटमेंट सीखेंगे हम इसमें। अगर राम को एचआरए का मतलब क्या हुआ, कंपनी राम को कैश दे देता है, कैश दे देता है, बोलता है कि रहने के लिए आपको रेंट पे मकान चाहिए, इसलिए मैं आपको रेंट दे रहा हूं ताकि आप रह पाओ। तो जो ये रेंट देता है उसको बोलते हैं एचआरए। कंपनी अगर हम अपने एम्प्लॉय को रेंट देता है रहने के लिए, लेकिन वो देगा सैलरी के साथ ही जोड़ के, तो उसे क्या बोलेंगे हम, एचआरए। लेकिन अगर कंपनी बोलता कि मेरे पास एक मकान है, उस मकान में आप रह सकते हो, यानी घर कंपनी ने प्रोवाइड कर दिया, तो इसको हम बोलते हैं एचआरए नहीं, इसको बोलते हैं रेंट फ्री। रेंट फ्री का मतलब अब इसको रेंट की चिंता ना तो इसको है, ना ही रेंट की चिंता इसको है। रेंट फ्री अकोमोडेशन, अकोमोडेशन का मतलब क्या होता है आपका, अकोमोडेशन मतलब एक आपको सुविधा देगी दी गई जहां पे आप रहोगे। तो दो तरीके से कंपनी कर सकता है, या तो इसको कैश दे दे, तब तो क्या मानेंगे हम उसको, एचआरए। लेकिन अगर कैश नहीं देता, इसको एक घर दे देता है रहने के लिए, तो क्या मानेंगे? रेंट फ्री अकोमोडेशन। ये हमारा परक्विजिट्स होगा, ये हमारा परक्विजिट्स होगा जो कि हम बाद में देखेंगे। आज का कॉन्सेप्ट हमारा है एचआरए पे, यानी हम सीखेंगे क्या, मालिक अपने एम्प्लॉय को रेंट का पैसा नगद दे रहा है तो कैसे ट्रीटमेंट होगा। एचआरए house rent allowances के अंदर क्या है हमारा, एग्जेम्प्ट लोअर ऑफ। जब कंपनी इसको रेंट देगा, मान लो इसको दस हजार रुपए रेंट दिया जा रहा है सैलरी में जोड़कर, और दस हजार रुपए एक्चुअल रिसीव कितना है हमारा, दस, दस रेंट दे रहा है ना, तो एक्चुअल रिसीव का मतलब कितना रेंट रिसीव कर रहा है, दस हजार। ये क्या कैलकुलेशन अभी देखते हैं, इस कैलकुलेशन को कैलकुलेट करके हमारा आ गया मान लो पांच हजार या तेरह हजार। इस कैलकुलेशन को कैलकुलेट करके हो गया बारह हजार। तो इन तीनों में से जो कम होगा ना वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, जब हम इसका सैलरी कंप्यूटेशन तैयार करेंगे, जैसे लिखेंगे बेसिक, मान लो बेसिक एक लाख है, फिर मैं लिखूंगा इसके अंदर डीए, डीए मान लो इसमें पचास हजार है, फिर मैं लिखूंगा house rent allowances. क्या मालिक ने अपने एम्प्लॉय को रेंट दिया? बिल्कुल दिया। कितना दिया? दस हजार। नहीं जोड़ना मुझे इसमें, दस हजार रुपए नहीं जोड़ना। जो इन तीनों में से कम होगा पहले उसको माइनस करो। कम क्या है तीनों में से, या सपोज इसको मैं मान लेता हूं छह हजार, ठीक है, तीनों में से कम कौन सा है, मैं छह हजार माइनस करूंगा तो टैक्स पता है कितने पे लगेगा, चार हजार। तो बेसिकली हम इसके अंदर एग्जेम्पशन लोअर ऑफ का मतलब क्या होता है, जो हमें मिला है वो सारा का सारा हम इधर लिख आउटर कॉलम में लिख के टैक्सेबल नहीं करेंगे। टैक्सेबल कितने पोर्शन को करेंगे, माइनस करने के बाद, जैसे कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस था, जैसे कि हमारा हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस था, सेम उसी तरीके से। अब देखते हैं house rent allowance में एग्जेम्प्ट लोअर ऑफ, अगर एक्चुअल रिसीव करेगा और ये है rent paid ten percent of SRB. SRB का मतलब है सैलरी फॉर retirement बेनिफिट, इसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में एसआरबी लिखा हुआ है। जब कभी भी एसआरबी का मैं वर्ड बोलूंगा तो इसके अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स जुड़ा होता है उसको भी लिख दिया। एसआरबी क्या होता है, basic salary plus DA. DA दो तरीके का होता है हमारा, एक फिक्स होता है, एक रिटायरमेंट बेनिफिट। तो डीए हम लेंगे इसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सा portion, retirement benefit plus fix commission percentage. अब कमीशन दो तरीके का होता है। मान लो जब राम जॉब करता है, मान लो जब राम अगर जॉब करता है, मैंने बोला भाई इसको आप हजार सिम कार्ड बेच दो, आपको दो हजार रुपए का कमीशन है, ये भी कमीशन है। एक मैं इसको बोल सकता हूं आप हजार सिम कार्ड बेच दो, उसके बाद एक सिम कार्ड है मान लो पांच सौ रुपए का, उसके बाद आपको जितने भी एक्स्ट्रा बेचोगे उसका बीस परसेंट कमीशन। तो यहां पे हजार बेचता है, फिर उसने अगर दो बेचे तो कितना कमीशन मिलेगा उसे हजार के बाद? दो सौ रुपए। कैसे? पांच सौ का एक सिम, पांच सौ का एक सिम, दोनों सिम कितने के हो गए? हजार, उसका बीस परसेंट। अगर चार बेचता है तो चार सौ, यानी वो कमीशन चेंज होता रहेगा। एक मैंने बोला हजार सिम बेचो, उसके बाद बेचोगे तो आपको दो हजार रुपए कमीशन। तो ये क्या है हमारा एक फिक्स है। तो इस कमीशन की बात नहीं करी गई है, करी गई है जो परसेंटेज के टर्म्स में होगा कमीशन फिक्स करा जाए किसके द्वारा? कंपनी के द्वारा। अगर कमीशन क्वेश्चन में आता है कि ten percent commission of turnover, वो हमारा एसआरवी का पार्ट है। लेकिन आता है कि दस हजार रुपए कमीशन, वो हमारा पार्ट नहीं है। इस चीज को आपको ध्यान रखना है। तो बेसिक सैलरी प्लस में डीए किसका? रिटायरमेंट। मैंने बोला था एक रिटायरमेंट परसेंटेज वाला जो होता है वो retirement benefit plus percentage fix commission. Percentage fix commission क्या होगा हमारा? जो कमीशन हमारा सेल्स के बढ़ने या घटने के साथ साथ कमीशन चेंजेस होता रहता है। तो टेन परसेंट ले लेंगे, पहले हम तो कैलकुलेट करेंगे क्या सैलरी, उसके बाद उसका कितने परसेंट ले लेंगे हम? टेन परसेंट। रेंट पेड में से टेन परसेंट एसआरबी करेंगे तो कुछ अमाउंट आएगा। उसके बाद फोर्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट। अब आप जॉब किस एरिया में करते हो ये डिपेंड करता है, मेट्रो सिटी में करते हो या फिर अदर सिटी में करते हो। अब मेट्रो सिटी इंडिया के अंदर कौन कौन सा है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। इसको मेट्रो सिटी का एक गवर्नमेंट ने नाम दिया हुआ कि ये मेट्रो सिटी है। अगर इन जगह पे आप रहोगे तो गवर्नमेंट का मानना है यहाँ का लिविंग कॉस्ट हाई है, ठीक है। अब बेंगलोर भी आ गया है इसके अंदर, तो अगर इसके अंदर रहोगे तो इसके अंदर आपके खर्चे ज्यादा होते हैं, तो वहां पे सैलरी का पचास परसेंट लोगे आप कंपैरिजन करने के लिए। अदर सिटी पंजाब, हरियाणा, यूपी, वहां पे क्या लोगे आप? Forty percent. तो नोट में क्या लिखा सबसे पहले मैंने? Salary for retirement benefit, basic salary plus में डीए रिटायरमेंट बेनिफिट प्लस में फिक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन। इसके बाद लिखा है fifty percent of SRV for metro city. Metro city होगा तो कितना बेनिफिट मिलेगा? फिफ्टी परसेंट कैलकुलेट करोगे, लेकिन अगर अदर हुआ तो 40% कैलकुलेट करोगे। अब मालिक जब आपको किराया देगा, रेंट देगा, तो दो कंडीशन हो सकता है, या तो आपने सच में किराए पे मकान लिया है और फिर किराए पे रह रहे हो, तब ये रूल लगेगा। आपका अपना मकान है, मान लो आप नेताजी सुभाष पैलेस में जॉब करते हो, मालिक आपको बोलता है ये लो 5000 किराए के लिए, मालिक को पता नहीं है, उन्होंने दे दिया। अब आप रहते हो अपने घर पे, क्या आप किराए पेड कर रहे हो? नहीं कर रहे पेड। तो अगर ऐसा सिचुएशन आता है तो ये रूल लगेगा ही नहीं, जितना मिला है सबको टैक्सेबल करो। यानी एक है आपका एग्जेम्प्ट लोअर ऑफ, पहले एग्जेम्पशन दोगे, रिमेनिंग को टैक्सेबल करोगे। मतलब जैसे मैंने यहाँ पे लिखा 10,000 माइनस 6,000 रिमेनिंग टैक्सेबल है। एक होगा कि नहीं जी पूरे के पूरे 10,000 आपके सैलरी में क्या होगा, जुड़ जाएगा। कब होगा? जब एम्प्लॉय नॉट पेड रेंट, जब एम्प्लॉय रेंट नहीं देता। जैसे अपने मान लो चाचा के घर पे रह रहा है या अपने किसी रिलेटिव के घर पे रह रहा है तो रेंट नहीं दे रहा तो नहीं दे, तो फिर पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा। दूसरा, employee stay in his own house, अपने घर में रहता है, फैमिली के साथ रहता है अपने घर में, तो भी जो भी मिलेगा रेंट वो क्या करेंगे, उसमें से कुछ माइनस करने की कोई गुंजाइश नहीं है, गवर्नमेंट कहता है उस पर पूरा टैक्सेबल करो। इसके बाद rent paid by employee less than 10% of salary. मान लो इसका सैलरी कितना है 1 लाख और वो रेंट देता है पूरे साल का मात्र 500 रुपए, तो बहुत कम सैलरी है, 500, रेंट बहुत कम है, साल का कितना दे रहा है 500 रुपए। इसका मतलब देखा जाए तो सैलरी का 10% भी आपका किराए में नहीं जा रहा, तो कोई रूल नहीं लगाना, सारा टैक्सेबल हो जाएगा। तो एचआरए क्या होता है देखो यहाँ पे, क्योंकि आगे हम परक्विजिट्स करेंगे तो वहां पे भी मकान से किराए का डिस्कशन किया जाएगा। वहां पे जब मकान से किराए का, मकान से इस तरीके का डिस्कशन करा जाएगा तो वहां पे मालिक क्या करेगा, आपको किराया देने नहीं देगा, बोलेगा मैं दूंगा किराया, आप बस रहो, या मेरा घर है मेरे घर में रहो, तो उसे क्या बोलेंगे, परक्विजिट्स। यहाँ पे मालिक एम्प्लॉय के हाथ में पैसे देगा, भैया ये पैसे लो आप और आपको जहां रहना है वहां रहो, किराया दो मत दो आप, मेरी सरदर्दी खत्म। तो उसके लिए क्या कॉन्सेप्ट बन गया, एचआरए। तो एचआरए हमारा सेक्शन क्या है, 10 सबसेक्शन 13 ए। इसके अंदर या तो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा या एग्जेम्पशन मिलेगा। फुल्ली टैक्सेबल कब हो जाएगा, अगर एम्प्लॉय रहता है किसी फैमिली के साथ, यानी रेंट पेड नहीं करता, अगर एम्प्लॉय रहता है अपने घर में और रेंट अगर 10% से कम हो। लेकिन एग्जेम्पशन तब मिलेगा आपको, और एग्जेम्पशन कैसे मिलेगा आपको, लोअर ऑफ 3 पॉइंट में से जो सबसे कम आएगा उस पे आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। जैसे आपका actual receive rent paid minus ten percent of S R B. अब एस आर बी क्या है? Basic salary plus DA, retirement benefit और प्लस में फिक्स कमीशन, और तीसरा है 40 या 50 डिपेंड अपॉन सिटी। अब एंटरटेनमेंट में भी ऐसा था, वहाँ पे भी था 20% ऑफ सैलरी, एंटरटेनमेंट अलाउंसेस करवाया था मैंने 20%, वहाँ पे सिर्फ मैंने बेसिक वर्ड का इस्तेमाल किया था। तो सैलरी चैप्टर के अंदर हर एक पॉइंट में सैलरी का मतलब बदल जाता है। वहाँ पे 10% सैलरी था तो कौन सा सैलरी था? सिर्फ बेसिक। यहाँ पे भी 10% सैलरी बोला हुआ है आपके बुक में, 10% सैलरी लॉ बोलता है, लेकिन किसका सैलरी यहाँ पे इन सबको जोड़ कर माना जाएगा, ठीक है। तो इसका कैसे करना है एक एग्जांपल लेते हैं। देखो एग्जांपल के हेल्प से पता चल जाएगा हमें थोड़ा। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है B.Com के लिए ये, और बाकी अदर के लिए भी है। इसके ऊपर से अलग से 10 नंबर का क्वेश्चन आता है।
लोअर ऑफ ही क्यों लेते हैं?
Lower of exemption, higher of exemption दे दोगे, अगर हायर ऑफ दे देते हैं, चलो आपके मान लिया हायर ऑफ, आपको रेंट कितना मिला 10,000, एग्जेम्पशन 12,000 ले लोगे आप, सरकार से रेंट मांग लोगे और टैक्स, तो लोअर ही दोगे ना, हायर तो ले ही नहीं सकते क्योंकि ये हायर रहेगा। हमारा हमेशा लोअर ऑफ रहेगा कि लीस्ट इसमें से एक माइनस करो, हायर में तो फिर सब ज्यादा आ जाएगा। अब देखिए एक एग्जाम्पल, मान लो राम, मान लो राम का बेसिक सैलरी है 50,000 रुपए पर मंथ, डीए है 60% ऑफ बेसिक सैलरी, एग्जाम्पल देखना, और 20% retirement benefit, first point कर दिया, second, third, children education allowances 200 per month, और इसके पास जो चाइल्ड है फॉर वन चाइल्ड। और चौथा पॉइंट, इसको house rent allowances मिलता है 25,000 रुपए। पांचवा पॉइंट, कंपनी का सेल्स है 5 लाख। छठा पॉइंट आपका कमीशन है टू परसेंट, ठीक है, आपको कैलकुलेट करना है टैक्सेबल सैलरी। मैं चाहूँ तो यहाँ पे सिर्फ एचआरए का भी एग्जेम्पशन बोल सकता हूँ, लेकिन आप इसके अंदर क्या कैलकुलेट करोगे, टैक्सेबल सैलरी। तो टैक्सेबल सैलरी कैसे निकालेंगे? सबसे पहले बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी कितना लूँ मैं, पचास हजार, छह लाख। इसके बाद डीए सिक्सटी परसेंट, एक लाख नहीं, तीन लाख साठ हजार। सी children education allowances, children education allowances कैसे लेंगे इसको? दो सौ रुपए तो मिलता है, एग्जेम्प्ट हंड्रेड मल्टीप्लाई ट्वेल्व बारह सौ। इसके बाद commission, commission is part of salary, commission दो परसेंट पांच लाख का एक हजार, दस हजार आएगा पांच लाख, दो परसेंट दस हजार आएगा, हम्म दस हजार। इसके बाद एचआरए वैसे तो पच्चीस हजार है, अगर मैं इस क्वेश्चन में बोल देता कि जो राम है वो अपने फैमिली के साथ रहता है अपने घर में, तो मैं पूरे पचास पच्चीस हजार टैक्सेबल कर देता, लेकिन मैंने इसमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया, तो आप मानो कि राम किराए पे ही रह रहे हैं, अजम्पशन रहेगा। अब हमें निकालना पड़ेगा एचआरए में से लेस एग्जेम्प्ट, कितना एग्जेम्प्ट करें अंडर सेक्शन टेन सबसेक्शन थर्टीन ए में, इन तीनों में से लोअर, मैं यहीं पे कैलकुलेशन कर देता हूं, इन तीनों में से lower actual receive ten, rent paid नहीं, रेंट पेड नहीं दिया मैंने, तो सातवां रेंट पेड मान लो, और ये पच्चीस हजार रुपए मैं पर मंथ कर देता हूं, ठीक है, तो पूरे साल का कितना हो गया, तीन लाख।
Per month. Rent paid बीस हजार पर मंथ, बीस हजार इंटू में बारह, दो लाख चालीस हजार रेंट पेड। देखो मैंने रेंट पेड भी पर मंथ कर दिया है और एचआरए भी पर मंथ कर दिया है, थोड़ा चेंज किया मैंने। एक्चुअल रिसीव कितना हुआ? तीन लाख। रेंट पेड कितना हुआ? मैंने बताया यहाँ पे बीस हजार एक महीने का, पर मंथ का। पर मंथ का कितना बताया मैंने? बीस हजार, तो कितने हो गए? दो चालीस। Rent paid minus ten percent off, अब एसआरबी निकालना पड़ेगा पहले, क्योंकि एसआरबी तो क्वेश्चन में हमें ढूंढ ढूंढ के निकालना पड़ेगा। एसआरबी क्या होगा? एसआरबी होगा बेसिक सैलरी यानी छह lakh plus DA retirement benefit. तो मैंने बोला साठ परसेंट नॉर्मल डीए तो तीन साठ था, इसका ट्वेंटी परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए कितना आ गया? प्लस कमीशन है तो ठीक है, नहीं है तो मत लिखो, है दस हजार। सपोज करो, ध्यान से सुनना, मैं यहाँ बोलता कमीशन पाँच हजार रुपए, तो क्या उसको ऐड करते? नहीं करते। कमीशन में भी देखना अलग-अलग बातें बोली गई है। टोटल कितना हो गया, इसका निकालेंगे हम टेन परसेंट, तो छह लाख बहत्तर, छह लाख का ten percent sixty eight two hundred, ये माइनस करके कितना आ गया बताओ? दो चालीस में से अगर माइनस करें एक। अब कहाँ सिटी में रहता है नहीं बताया मैं, चलो इसमें मेंशन कर देता हूं कि मान लो दिल्ली में रहता है। अगर क्वेश्चन में भी ऐसे ना बताया जाए तो आप अजम्पशन लेके कर सकते हो फोर्टी या फिफ्टी से, और नीचे नोट दे देना हमने अज्यूम किया। मेरे क्वेश्चन में चलो मैं बता देता हूं कि ये कहां रह रहा है, दिल्ली में। तो अब कितने परसेंट लेंगे? पचास परसेंट। तो पचास परसेंट ऑफ व्हाट, किसका? एस आर बी का, यानी छह लाख बयासी हजार रुपए का टोटल एस आर बी तो यही है ना आपका छह बयासी, तो छह लाख बयासी हजार रुपए का फिफ्टी परसेंट तीन लाख इकतालीस हजार, चालीस हजार, फोर्टी वन। ये लो, मैं यहाँ पे एच आर ए तो लिख दिया, अब मुझे माइनस करना है। माइनस करने के लिए देखो मेरे को, मुझे एक कैलकुलेशन करना पड़ेगा और उस कैलकुलेशन में से ढूंढना है सबसे कम वाला अमाउंट। तो कौन सा आ गया हमारा? One seven one eight hundred.
एक लाख, और इसको कर दोगे तो जीटीएस ग्रॉस टोटल सैलरी, ठीक है। अब ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि फैक्टर बढ़ने के साथ साथ, फैक्टर चेंज होने के साथ साथ सारा कैलकुलेशन चेंज हो जाएगा पार्ट वाइज। मान लो इसका सैलरी पाँच महीने कुछ और है और सात महीने कुछ और है, तो पाँच महीने का इस तरीके से अलग और सात महीने का इस तरीके से अलग। मान लो पाँच महीने सैलरी अलग है, सात महीने अलग है, लेकिन तीन महीने डीए अलग है और बाकी का डीए सेम है, तो तीन महीने का अलग फैक्टर, दो महीने का अलग फैक्टर, सात महीने का अलग फैक्टर हो जाएगा। मान लो दो महीने फैमिली के साथ रहता है, दस महीने वो रेंट पे रहता है, फिर क्या होगा, तीन महीने का अलग फैक्टर, दो महीने का अलग फैक्टर, दो महीने जो फैमिली के साथ रह रहा है अलग फैक्टर। मतलब जहाँ जहाँ चेंजेस आएगा ना, वहाँ के पार्ट को तोड़ तोड़ के हम कैलकुलेशन में भी चेंज कर देंगे। इसलिए इंपॉर्टेंट बोला जाता है क्योंकि इसके अंदर कैलकुलेशन जो होता है वो ध्यान से करना होता है कि कहाँ पे क्या फैक्टर चेंज हुआ, कौन कौन से फैक्टर चेंज होने के बाद कैलकुलेशन चेंज हो सकता है। सैलरी, डीए, कमीशन, रहने का जगह फोर्टी भी हो सकता है, फिफ्टी भी हो सकता है, इसके साथ कितना रेंट पेड कर रहा है ये भी हो सकता है, इसके साथ साथ एक्चुअल रिसीव है भी या नहीं है ये भी देखा जा सकता है। यानी जितने भी हैं सब फैक्टर में से थोड़ा भी चेंज होगा तो आपको पार्ट कट करके पहले जितना चेंज है उस पार्ट का अलग और जितना चेंज है उस पार्ट का अलग करना पड़ेगा। तो एक बार फटाफट नोट करो, फिर इस पे कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखते हैं हम।